आओ उस्वने हम सिखाशन बख्टी सी आओ राजा धोच मैं आपका ही इंतिजार कर रही थी आहाँ मुझे पता है कि अप मेरा ही इंतिजार कर रही है अब आप अपना नाम बताने का कश्ट करेंगी मैं इस सिखासन के ग्यारवी पुतली त्रिलोच ना हूँ आपने यहां आने का कश्ट क्यों किया आप जब दस्वी पुतली के कहने से भी ना बाने तो मैंने सोचा शायद आप मेरी कहानी से समझ जाए अच्छा आपकी कहानी में ऐसी क्या बात है बात तो है लेकिन अब ये देखना है कि आप में वो बात है के नहीं अगर हमारे अंदर बात ना होती तो हम राजा कैसे बनते राजन मैं इस सिंधासन के अधिकारी राजा विक्रमादित्य की सेवा में वर्षा तक रही ही मैं आपको राजा विक्रमादित्य की एक कहानी सुनाती हूँ कहानी पर सुन में निर्ण ने केजिए, के या इस सिंगासन पर बैठने की योग्या हैं या नहीं? हीख थीख है ये तो हम कहानी सुनने के बाद ही निर्ण करेंगे राजा विक्रमा दित्य सही अर्थों में प्रजा पालग थे थे अपनी प्रजा की सुख शांती के लिए वे सदै तयार रहते थे है हमारे प्रेजनों हम राजे की सुख शांती के लिए महायग्य करवाना चाहते हैं हम सभी आपके इस कार्ये की सराह ना करते हैं हम चाहते हैं कि हमारे इस यग्य में पवन देव और सागर देव को आमंत्रित किया जाए महराज इसके लिए आपको एकांत में घोर तब करना होगा राजगुरु हम कोई भी तब करने को तयार हैं परन्तो राजबुरू, पवन देव का मंत्रित करने में ना जाने कितना समय जाएगा, हम चाहते हैं कि समुद्र देव की जिम्मेदारी आप समाले जैसे आपके अग्या महराज, मैं अपने ब्राह्मन मित्र से ये कारिय करवाओंगा और इस तरह राजा विक्रमा दित्या पवन देव को बुलाने स्वेन चल पड़ी, और एक ब्राह्मन सागर देव को प्रसन करने में लग गया ओम पवन देव प्रसन हो, ओम पवन देव प्रसन हो, ओम पवन देव प्रसन हो ये राजन इस समय पवंदेव का निवास सुमेरू परवत है इसलिए आप वहीं जाकर तप कीजिए सुमेरू परवत तो यहां से बहुत दूर है हमें वेतालों की सहता लेनी होगी है वेतालों तुरांत हमारे सामने प्रगठ हो कहिए महराज वेतालों हमें सुमेरू परवत जाना है तो जाईए किसने रोका है सुमेरू परवत यहां से बहुत दूर है तुम दोनों हमें वहां पहुंचा दो तो चलिए महराज तो चले सुमेरू परवत की ओर दोनों बेतार महाराज विक्रमा दित्य को सुमेरो परवत पर छोड़ देते और राजा विक्रमा दित्य तब करने लगते ओम पवन देव प्रसन हों ओम पवन देव प्रसन हो ओं सधना से हम बहुताइबिक्रम दित्य को तरुदि त्रेव फेहर अखुश्य मागों क्या मांगते हो प्रणाम पवंदेग पवंदेग हम एक महायग्य कर रहे हैं और हमारी इच्छा है कि आप हमारे उस महायग्य में आदिथी के रूप में पधार कर हमारा सम्मान बढ़ा है थे राज्य की सभी लहले हाती फस्रे उजड़ जाएंगी तेरे राज्य की सभी पे पौदे उखड़ जाएंगी क्या तुम्हारे राज्य में कभी सूका नहीं पड़ेगा कभी अकाल नहीं पड़ेगा मैं तुम्हें काम दिनू गाएं देता हूँ जिससे तुमारे राज्जन सदर्दू वदही की नदियां बहेंगे इस तरह पवंदेव वर्देखन चले गए ए वेतालों यहां हमारे पास आओ कईये वाराद तुम दोनों यह गाए और हमें हमारे राजी न पहुचा दो लगता है अब हमारे बूरे दिन आने वाले हैं क्यूं-क्यूं यह गाए नहीं देख रहे हो राजाओ विक्रमगित के हमें गाए चराने का काम देने वाले हैं तुम्हारे बगबग ख़तम हुई हो तो चलें बिलकुल महाराज अगर्देव प्रसन होँ ओमसारदे प्रसन हों हे ब्राम्ःण हम तुम्हारी तबस्चा से प्रसन है बोलू, क्या चाहते हैं? प्रणाम प्रभू, महराज विक्रमादित्ते चाहते हैं कि आप उनके महायग में उबस्तित हूँ अगर मैं वहां गया तो मेरे साथ सारा जल भी जाएगा अगर सारा जल गया तो सभी जीव चंत समाप्त हो जाएगा मैं एक इनसान के लिए सब का त्याग नहीं चाहिए इसलिए मेरा वहां जाना कुछ इतन नहीं हो अम मेरे लिए क्या आदेश है प्रभू मेरी और से राजा बेक्रमा दिश्ट से कहना कि मुझे उनका निमंतर शुकार है जल की बूनबूद में मेरा वास है वे यग्य के लिए जिस जल का प्रयोग करेंगी उनमें मैं भी पस्षित रहूँगा वे जो यग्य करने जार हैं उनकी मैं उन्हें शुकामनाय देता हूँ और अपनी और से राजा को ये पांच बहमूल रत्र और समच्री बोड़ा देता हूँ इन्हें मेरी और से राजा बिट्रमा दिश्ट को देता है ऐसा ही होगा देव ब्राहण महाराज को दोनों उपहार लाकर देता है और पूरी बात बताता है है ब्राहण रास्ते के परेशानी को सहते हुए आप समुद्र के किनारे पहुँचे और कठोर तब करके बहुत कश्ट सहके आपने समुद्र देव को कसंद किया इसलिए इन दोनों चीजों पर असली अधिकार आप ही कारें अतहर आप इसे स्विकार करें बहुत बहुत धन्यवाद महाराज बहुत बहुत धन्यवाद तो ये थी कहानी महाराज विक्रमा दित्या के तब त्याव और दान की तो कहिए राजा भूच क्या आपने कभी ऐसा दान दिया है अगर हां तो आप सिंगासन पर बैठ सकते हैं हां ये वाकई महान दान था ऐसा दान आज तक मैंने नहीं किया हुआ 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 कि इसा प्रजह आईये आईये प्रणाम राजा भोज राजन मैं सिंगासन की बारवी पुतली पदमावती हूँ तो आज आप आई हैं मुझे सिंगासन पर बैठने से रोकने के लिए मैं चाहती हूँ आप महाराज विक्रमादित्य के सिंगासन पर बैठे मैं भी तो यही चाहता हूँ मगर इससे पहले आपको एक गाथा सुननी होगी तभी आप इस सिंगासन पर बैठ पाएंगे कहानी पे कहानी, कहानी पे कहानी, उसके उपर एक और कहानी और उसके बाद तुम्हारी मन मानी मैं कोई छोटा बच्चा हूँ, जो रोज कहानी सुना कर भगा देती हो मुझे बैठना है, तो कहानी तो सुननी ही पड़ेगी न ठीक है ठीक है अगर तुम लोग जिद्धी हो तो मैं भी जिद्धी हूँ सुनाओ कहानी एक रात की बात है महाराज विक्रमादित्य महल की छट पर खड़े थे बचाओ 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 हमें उसे बचाना चाहिए बचाओ बचाओ मुझे बचाओ कहाँ जाओगी सुन्जरी उससे बचना आसान नहीं खबरदार जो एक कदम भी आगे बढ़ाया तू भी मारा जाएगा जा भाग जा यहां से हो सकता है तू मारा जाए अच्छा तो ये बात है तो फिर आप मुझे से लड़ने के लिए नयार हो जाए तैरी मौत हमारे हाथ होई लिखिये दोष्ट जो ठक गए हाँ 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 पानी पियोगे हाँ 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 पानी पियूँगा ले पी बार पी तुझे हम बानी पिला पिला के मारे पी और ये ले वह राक्षस फिर से जीवित हो जाता है और अब वह पहले से भी खूंखार हो जाता है उसके उप्ते ही जिस जगह राक्षस का खून गिरा था ये दूसरा राक्षस पैदा हो जाता है हाँ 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 है ये क्या इसने इसने मुझे पानी पिला पिला कर मारा है अब हम दोनों मिलकर इसे हवा में उचाल उचाल कर मारेंगे हाँ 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 परक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक् बचा अपने टांगों को अब अब दरने की कोई बात में वो राक्षास भाग गया और दूसरा मर चुका है लेकिन तुम हो को और ये राक्षास कौन था मैं सिहल द्विप राजे के एक ब्रावन की पुत्री हूँ एक दिन मैं अपने सहलियों के साथ एक सरोवर में स्नान कर रही थी तभी मुझे इस राक्षास ने देख लिया और मुझे पर मोहित हो गया फिर वो मुझे इस जंगल म इसे अपनी शरीक को छूने नहीं दूँगी सब्सके संगारों नहीं पार Ama Band Far closure के बारे में नहीं बताया इसलिए पैदा हुआ क्योंकि पहले लाक्षास के पेट में मोहिनि है वह राक्षास के जितनी भी बाहर मारा जाएगा Also मुहिनी अमृत वारा उसे फिर जिन्दा कर देगी जब जब वो मारा जाएगा एक राक्षस और पैदा होता रहेगा लेकिन पैदा होने वाले राक्षस को मुहिनी जिन्दा नहीं कर सकती क्यों जिन्दा नहीं कर सकती क्योंकि वो पहले राक्षस के खून से जिन्दा होता है तुम ये सब कैसे जानती हो ये सब मुझे उस राक्षस ने बताया था तुम चिंता मत करो हम उस राक्षस को जिन्दा नहीं छोड़ेंगे और जब तक हम इसे मार ना दे हम महल वापस नहीं जाएंगे वो राक्षस अवश्य वापस आएगा ठीक है हम उसका यहीं बैठकर इ हुआ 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 है तुम मेरे हाथों से नहीं बन सकता तो शेयर बनकर हम पर धोक्या से वार करने आया था है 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 बस बात नाटा कर चुका दोश यह ले आज अज वाई बसे चोड़ता मुझे चोड़ता लोग उस्तिरी को पकड़ो वो अमरी तना पिला पाए ये तो हमारे हाथ का खेल है को पंस यही तो करते राए है है चोड़ो चोड़ो मुझे चोड़ेंगे नहम कौन हो तुम क्यों उसके पेट में रहती थी मैं श्री भगवान की कड़िका हूं एक दिन उनकी आध्या का पालन करने में मुझसे थोड़ी खलती हो गई उन्होंने मुझे क्रोदवर्ष महनी बना दिया और इस रक्षस को दे दिया इस रक्षस को मारकर आपने मुझे मुझ सोख हो पुझे आप शिवकार करें महराद शिवकार करें महराज हौं ठीक है तुमारा इस्थान हमारे में में एक पत्नी के रुप में रहेगा क्या अध्लिं राख्षस को मारा है क्या कि涉ंसी खिर्यामन कन्या का उत्धार किया है यदि नहीं तो आम इस लिजम्य कर लोट जाईए राजा भोज लोट जाईए आदमी होता तो चलता मगर राक्षस ओभी तो दो चल बेटा भोज आज नहीं तो कल सही कभी तो मैंने महराज विक्रमा दित्तिके जैसा काम किया होगा दना दिन चप दिन चप दना दना दिन मैं आपको सावदान करने आई है कि आप इस सिंखासन पर बैठने की कोशिश ना करें नहीं देवी इस सिंखासन पर मैं अवश्य ही बैठूंगा मैं वापस नहीं जाओंगा ठीक है मैं आपको महराज विक्रमा दित्तिकी एक गाठा सुनाते हैं यदि आपने उनके जैसा एक भी कार्य किया है तो ही आप इस सिंखासन पर बैठ सकते हैं आने सुननूगा देवी मगर जाओंगा नहीं एक दिन राजा विक्रमा दित्य ने अपने दर्बार के विद्वानों, ब्राम्भणों और व्यापार्यों के सामने एक प्रश्न रखा है महान समस्त जनों हम ये जानना चाहते हैं कि संसार में सबसे बड़ा दानी कौन है महाराज इस धर्ती पर आपसे बड़ा कोई दानी नहीं है जो अपने परजा की खुशाली के लिए अपने प्राण भी नियुचावर कर दे उससे बड़ा राजा और कौन हो सकता है महाराज वित्रमा जित्तिगी जय ब्राह्मन देव आप चुप क्यों है आपने कुछ नहीं कहा आपके इस चुपी का क्या कारण है महाराज आपसे बढ़कर भी इस दुनिया में एक दानी जिसका नाम है किर्ती ध्वज महाराज किर्ती ध्वज एक समुत्र पार के राजा है वहां मैंने कई दिन रहकर उनकी दानवीता देखी है वे प्रती दिन सुबा उटकर एक लाख सोने की मुद्राएं परजा को दान करते हैं एक लाग सोने की मुद्रा हैं? एक लाग सोने की मुद्रा हैं? हाँ, वे प्रती दिन जब तक ऐसा नहीं कर लेते, भोजन और पानी नहीं लेते क्या आप सत्य कह रहे हैं ब्राह्मन देल? एक दम सत्य वचन है मेरा, यदी ऐसा नहीं हो तो मुझे राज दंड दिया जाए इना किसी भय के जो सत्य बोलने का साहस किया है, वो वाकई में प्रशंसा के काविल है ऐसे धनी राजा को अवश्य ही देखना चाहिए, और सत्य का पता लगाना चाहिए है वे दालों, हमें तुम्हारी आवशक्ता है, तुरांत प्रकट हो हाँ, तुम कान है? हाँ, हस्ता क्या है? तुझे तो हस्ता भी नहीं आता, जल्दी बता, महराज कहा है? है वे दालों, हम ही विक्रमा दित्ते हैं अई, माप करना महराज, हम आपको पहचान न सके लेकिन आपके चिकने-चिकने, चेहरे पर ये गंदी-गंदी छाड़िया क्यों ले टक रही है? हमारा ये रूप नगली है वे दालों अच्छा, तो बताईए महराज, हमें क्यों याद किया? भे वे दालों, हमें समुद्रुपार किर्ति धोज के महल जाना है अरे महराज, बस आखे बंद कीजिए ये लिजिए महराज, आगे किर्ति धोज महल के पास धन्यवाद, ये तो हमारा फर्स था अब तुम दोनों दूर हो जाओ जी, जी, जाओ ये राजे तो बहुत रामेटिक लागता है, लगता है यहाँ कोई वरीपनी प्रनाम महराज मैं आपके राजे में नोकरी करना चाहता हूँ क्या काम कर सकते हो तुम महराज, मैं ऐसा काम कर सकता हूँ, जिसे कोई नहीं कर सकता ठीक है, आज से तुम द्वारपाल के रूप में कारे करोगे बहुत बहुत धन्यवाद महराज पहले दिन, सुबह सुबह, महराज विक्रम अदित्य ने देखा कि राजा किर्ती द्वज एक लाग सोने के मुत्राय पाट रहे हैं यह तब तक चलता रहा, जब तक मुत्राय खत्म नहीं हुई उसकी बाद ही महराज किर्ती द्वज ने बोजन ग्रहन किया महराज प्रतिजिन कहां चाते हैं, हमें पता लगाना चाहिए करते हैं प्रणाम देवी सदाव सुखी रहा ये में में अब मुझे आज्या देवी तो ये बात है प्रणाम देवी सदा सुखी रहो वच ये लोग नहीं देवी हमें ये नहीं चाहते हम तो आपकी कृपा और दर्शन पाना चाहते थे इसलिए हमने ब्राणों की बली दी थे हमें आपकी कृपा चाहिए कृपा ही तो कर रही हूँ वच नहीं देवी हम पर आपकी कृपा नहीं माना ये हो हमें धन नहीं देवी आपकी कृपा चाहिए सात बात यही होता रहा और जब आठवी बात देख पूर्द में लगे तो देवी ने उन्हें रोका बस करो विक्रमादित्य मैं तुमसे बहुत प्रसंद नहीं बोलो क्या चाहते देवी यदि आपकी हमपर कृपा है और आप हमें कुछ देना ही चाहती है तो यह थेली देवी जिससे आप हर बार एक लाख सोने की मुद्राएं निकालती है ये लो विक्रमादित्य आज से तुमस थेली के स्वामी हूँ अगले दिन जब महराज कित्ती पर मंदिर के पास आए तो वे चौप गए अरे अरे ये मंदिर कहां गया देवी देवी कहां है आप लगता है देवी मुझसे नाराज हो गई है महराज कित्ती द्वज वापस आते हैं और पूरे दिन भोजन पानी ग्रहन नहीं करते महराज कित्ती द्वज का वर्षो पुराना नियम तूट चुका था महराज कि जय हो आओ धरम सिंग कैसे आना हुआ है राजन मुझे आपका रोज-रोज कड़ाय में कूदना अच्छा नहीं लगा और राजन मैंने कहा था ना कि मैं वो कर सकता हूँ जो कोई नहीं कर सकता है मानव कौन हो तुम जो मेरे लिए अपने प्राणों की बाजी लगा दिना महराज हम उजयन के राजा विक्रमा दित्य हैं और आपकी दान वीरता सुनने के बाद आपसे मिलने आए थे आपके इस दान के सामने तो मेरा दान तुछ है संसार में आपसे बड़ा दानी कोई नहीं है है महराज केर्थी द्वज ये आपके महंता है जो आप ऐसा सोचते हैं अब बताईए राजा वोज क्या आपने महराज विक्रमा दित्य जैसा कोई दान दिया है अगर हां तो इस सिंगासन पर प्रैट जाए वरना उल्टे पाउ लाट जाए वाकई में विक्रमा दित्य एक महान दानी थे मैंने ऐसा कोई दान कभी नहीं दिया लेकिन मैं सिंगासन को नहीं छोड़ूँगा मैं कल फिर वापस आउँगा याद रखना मैं कल फिराओंगा मैं कल फिराओंगा